नमस्कार दोस्तों, YouTube channel Ravi LLB में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम परिवीक्षा अधिनियम 1958 के बारे में जानकारी देने वाले हैं। ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो वीडियो को अंत तक देखिए और यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले नए वीडियो मिले आपको सबसे पहले। तो आइए शुरू करते हैं। भारतीय दंड प्रणाली का अधिकांश स्वरूप सुधारात्मक प्रकृति का है। इस विचार पर बल दिया गया है कि आंख के बदले आंख लेने से सारी दुनिया अंधी हो जाएगी, इसीलिए वर्तमान सुधारवादी दंड व्यवस्था में अपराधियों को कारावासित रखने की बजाय उनके उपचारात्मक सुधार की ओर विशेष ध्यान दिया जा रहा है, क्योंकि यह निर्विवादित रूप से साबित हो चुका है कि कोई भी व्यक्ति जन्मतः अपराधी नहीं होता, अपितु सामाजिक, पारिवारिक, आर्थिक परिस्थितियों के कारण ही व्यक्ति अपराधी बनता है। भारत एक लोकतांत्रिक देश है जहां बदले जैसा न्याय नहीं होता। भारत एक लोकतांत्रिक देश है, यहाँ बदले जैसा न्याय नहीं होता तथा सुधार के आधुनिक विचारों को अपनाया गया है, परंतु ये सुधार केवल छोटे मामलों में और ऐसे अपराधों में लागू होता है जिन्हें व्यक्ति प्रथम बार करता है, ये तभी संभव है। अभ्यस्तता या आदतन अपराधियों के लिए इस प्रकार के सुधारात्मक विचार को नहीं माना जाता। इस सिद्धांत में यह भी नहीं माना जाता या फिर गंभीर प्रकृति के अपराधों के मामले में सुधार के विचार को दरकिनार कर दिया जाता है तथा अपराधी को दंडित किया जाता है। परिवीक्षा की परिभाषा और अर्थ। परिवीक्षा अर्थात प्रोबेशन शब्द की उत्पत्ति लैटिन शब्द प्रोबेरे से हुई है, जिसका शाब्दिक अर्थ है परीक्षा लेना। परिवीक्षा में अपराधी के प्रति सहानुभूति रखते हुए उसे दंडित करके जेल भेजने की बजाय सुधार के लिए समाज में ही उचित मार्गदर्शन और देखरेख में रखा जाता है, ताकि उसे सामान्य नागरिक की भांति सदाचारी जीवन व्यतीत करने का अवसर मिल सके। यदि परिवीक्षाधीन अपराधी परिवीक्षा की अवधि में किन्हीं परिवीक्षा शर्तों का उल्लंघन करता है या कोई अपराध करता है तो उसे बंदी बनाकर न्यायालय में प्रस्तुत किया जाएगा, जहां उसे जेल भेज दिया जाएगा। दंड शास्त्रियों द्वारा दी गई परिभाषाएं। एलिट के अनुसार परिवीक्षा सदोष अपराधी को न्यायालय द्वारा दी गई दंड संबंधी ऐसी छूट है जो उसे सदाचरण की शर्त पर प्रदान की जाती है। डॉक्टर वॉटलर रेकलेस ने परिवीक्षा की परिभाषा देते हुए कहा कि न्यायालय द्वारा दोषी पाए गए अपराधी के दंड के निलंबन को परिवीक्षा कहते हैं, ताकि समाज में रहकर ही उसका सुधार एवं पुनर्वास हो सके। अपराधी परिवीक्षा अधिनियम 1958 16 मई 1958 को राष्ट्रपति ने अनुमोदित किया। यह अधिनियम जम्मू कश्मीर को छोड़कर संपूर्ण भारत में लागू है। धारा तीन के अनुसार कर्तव्य अपराधियों को भर्त्सना के पश्चात छोड़ देने की न्यायालय की शक्ति, दोषसिद्ध अपराधी को भर्त्सना या चेतावनी देकर छोड़ देने का प्रावधान है। इसके अंतर्गत उसे यह चेतावनी देकर छोड़ दिया जाता है कि भविष्य में कोई अपराध कारित नहीं करेगा और यदि वह कोई अपराध कारित करता है तो उसे विधि के अनुसार दंडित किया जा सकता है। भारतीय दंड संहिता 1860 की निम्नांकित धाराओं के अधीन कारित अपराधों के लिए व्यक्ति को चेतावनी देकर छोड़ा जा सकता है। आईपीसी की धारा तीन सौ उन्यासी, तीन सौ अस्सी, तीन सौ इक्यासी के अंतर्गत चोरी के अपराध, धारा 404 के अधीन संपत्ति के दुर्विनियोग का अपराध, धारा 420 के तहत छल का अपराध अथवा किसी अन्य विधि के अधीन दो वर्ष तक की अवधि के कारावास से दंडनीय अपराध।
किसी दोषसिद्ध अपराधी को चेतावनी मात्र देकर छोड़ते समय न्यायालय निम्न बातों को ध्यान देगा। प्रकरण की परिस्थितियाँ, अपराध की प्रकृति, अपराधी का चरित्र, पूर्व दोष सिद्धि का तथ्य। धारा चार, कर्तव्य अपराधियों को सदाचरण की परिवीक्षा पर छोड़ने की न्यायालय की शक्ति। जब कोई व्यक्ति ऐसा अपराध करने का दोषी पाया जाता है जो मृत्यु या आजीवन कारावास से दंडनीय नहीं है और जिस न्यायालय ने उस व्यक्ति को दोषी पाया है उसकी यह राय है कि मामले की परिस्थितियों को, जिनके अंतर्गत अपराध की प्रकृति और अपराधी का चरित्र भी शामिल है, को ध्यान में रखते हुए उसे सदाचरण की परिवीक्षा पर छोड़ देना समीचीन हो, तब तत्समय प्रवृत्त किसी अन्य विधि में किसी बात के होते हुए भी वह न्यायालय उसे तुरंत दंडित करने के बजाय निर्देश दे सकेगा कि उसे प्रतिभूति सहित या रहित उसके द्वारा ऐसा बंधपत्र देने पर छोड़ दिया जाए कि वह तीन वर्ष से अनाधिक ऐसी कालावधि के दौरान जैसी न्यायालय विनिर्दिष्ट करे, आहूत किए जाने पर उपस्थित होगा और दंडादेश प्राप्त करेगा और इस बीच परिशांति कायम रखेगा और सदाचारी रहेगा। उपधारा एक के अधीन कोई आदेश करने से पूर्व न्यायालय मामले के बारे में संबंधित परिवीक्षा अधिकारी की रिपोर्ट पर यदि कोई हो तो विचार करेगा। जब उपधारा एक के अधीन आदेश किया जाता है, तब यदि न्यायालय की राय है कि अपराधी और जनता के हित में ऐसा करना समीचीन है तो वह इसके अतिरिक्त एक पर्यवेक्षण आदेश पारित कर सकेगा, जिसमें यह निर्देश होगा कि अपराधी आदेश में नामित किसी परिवीक्षा अधिकारी के पर्यवेक्षण के अधीन एक वर्ष से कम न होने वाली ऐसी कालावधि के दौरान रहेगा जो उसमें विनिर्दिष्ट हो, और ऐसे पर्यवेक्षण आदेश में ऐसी शर्त अधिरोपित कर सकेगा जैसी वह अपराधी सम्यक पर्यवेक्षण के लिए आवश्यक समझता है। उपधारा तीन के अधीन पर्यवेक्षण आदेश करने वाला न्यायालय अपराधी से अपेक्षा करेगा कि छोड़े जाने से पूर्व वह ऐसे आदेश में विनिर्दिष्ट शर्त का और निवास स्थान, मादक पदार्थ से प्रवृत्त या किसी अन्य बात के बारे में ऐसी अतिरिक्त शर्त का जैसी न्यायालय विनिर्दिष्ट परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए उसी अपराध की पुनरावृत्ति को या अपराधी द्वारा अन्य अपराध किए जाने से रोकने के लिए अधिरोपित करना ठीक समझे पालन करने के लिए प्रतिभूति सहित या रहित बंधपत्र देगा। न्यायालय आदेश की प्रति अपराधी को देगा। इस धारा के अनुसार परिवीक्षा का लाभ ऐसे सभी मामलों में दिया जा सकता है जो मृत्यु या आजीवन कारावास से दंडनीय अपराध नहीं हो, परंतु इसका अभिप्राय यह नहीं है कि गंभीर प्रकृति के ऐसे मामलों में भी दोषसिद्ध अभियुक्त को परिवीक्षा का लाभ दे दिया जाए जो लोकहित की दृष्टि से खतरनाक है। धारा पाँच, छोड़े गए अपराधियों से प्रतिकार और खर्च देने की अपेक्षा करने की न्यायालय की शक्ति। धारा तीन या चार के अधीन अपराधी को छोड़ने का निर्देश देने वाला न्यायालय यदि ठीक समझता है तो उसी समय तक अतिरिक्त आदेश कर सकेगा जिसमें उसे निम्नलिखित सदत करने के लिए निर्दिष्ट किया जाएगा। अपराध किए जाने से किसी व्यक्ति को हुई हानि या क्षति के लिए इतना प्रतिकार जितना न्यायालय युक्तियुक्त समझता है और कार्यवाहियों में इतने खर्च जितने न्यायालय युक्तियुक्त समझता है। उपधारा एक के अधीन सदत किए जाने के लिए अदिष्ट रकम संहिता की धारा तीन सौ छियासी और तीन सौ सत्तासी के उपबंधों के अनुसार जुर्माने के रूप में वसूल की जा सकेगी। उसी मामले में जिसके लिए अपराधी अभियोजित किया जाता है, पैदा होने वाले वाद का विचारण करने वाला सिविल न्यायालय नुकसानी दिलाने में उस किसी रकम को गणना में लेगा जो उपधारा एक के अधीन प्रतिकार के रूप में सदत या वसूल की गई है।
धारा नौ, उपबंधों की शर्तों के अनुपालन में अपराधी के असफल होने की दशा में प्रक्रिया। परिवीक्षा अधिकारी की रिपोर्ट पर या अन्यथा यह विश्वास करने का कारण हो कि अपराधी अपने द्वारा किए गए बंधपत्र की शर्तों में से किसी का अनुपालन करने में असफल हुआ है तो उसकी गिरफ्तारी के लिए वारंट जारी किया जा सकेगा या उसकी प्रतिभूतियों के लिए संबंध निकाला जा सकेगा। अपराधी को लाए जाने पर मामले की समाप्ति तक के लिए अभिरक्षा में वापस भेज दिया जाएगा या सुनवाई की तारीख तक के लिए जमानत पर छोड़ दिया जाएगा। मामले की सुनवाई के पश्चात न्यायालय संतुष्ट हो जाता है कि अपराधी अपने द्वारा किए गए बंधपत्र की शर्तों में से किसी के अनुपालन में असफल रहा है तो उसे मूल अपराध के लिए दंडित किया जाएगा। प्रथम बार असफल होने पर पचास रुपए से अनाधिक जुर्माना किया जाएगा। अपराधी द्वारा उसके ऊपर जुर्माना तय समय में भुगतान नहीं किए जाने पर उसे मूल अपराध के लिए दंडित किया जाएगा। धारा तेरह, परिवीक्षा अधिकारी। परिवीक्षा अधिकारी कौन है वह उसके कर्तव्य व अधिकार। प्रोबेशन सजा माफी पर अपराधी को छोड़ने का कार्य कोर्ट का होता है, पर उस छोड़े गए अपराधियों की देखभाल करने व उनकी गतिविधियों पर नियंत्रण रखने के लिए एक परिवीक्षा अधिकारी की नियुक्ति की जाती है। ऐसी नियुक्ति उस राज्य की राज्य सरकार द्वारा की जाती है। परिवीक्षा अधिकारी का मुख्य कार्य बाल न्यायालय के न्यायाधीश अन्य न्यायाधीशों के साथ मिलकर कार्य करना व उनको सहयोग देना होता है। परिवीक्षा अधिकारी के लिए योग्यताएं। परिवीक्षा अधिकारी कम से कम ग्रेजुएट पास होना चाहिए तथा उसे समाज विज्ञान के बारे में अच्छी जानकारी होनी चाहिए। परिवीक्षा अधिकारी सीधे स्वभाव का और शांत प्रकृति का होना चाहिए। परिवीक्षा अधिकारी मानसिक रूप से प्रयुक्त और परिस्थितियों के अनुसार कार्य कर सकने वाला व समय आने पर दृढ़ निर्णय लेने वाला होना चाहिए। परिवीक्षा अधिकारी बाल स्वभाव और बाल मनोविज्ञान में दक्ष होना चाहिए तथा उससे बच्चों के स्वभाव और बच्चों के मनोविज्ञान की जानकारी की दक्षता होनी चाहिए। परिवीक्षा अधिकारी निष्पक्ष और संतुलित रूप से किसी मामले का निर्णय ले सकने वाला होना चाहिए। परिवीक्षा अधिकारी अपने दायित्व और कर्तव्यों के प्रति जागरूक हो और कानून और न्यायालय की कार्रवाई की जानकारी होनी चाहिए।
उम्मीद है दोस्तों आपको ये हमारा वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। और यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले हमारे नए वीडियो मिले आपको सबसे पहले। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।